Hello friends, welcome back to our channel Panghal technology. और फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करेंगे E-sign से रिलेटेड एक बड़ी update के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एज ए एम्प्लॉयर इस video को देख रहे हैं तो ये video आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इससे पहले भी मैंने E-sign पे दो video बनाई है कि आप E-sign कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, E-sign से आप कैसे अपनी KYC approve कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, E-sign से KYC करना आसान है क्योंकि इसमें आपको डिजिटल सिग्नेचर की तरह लंबा वेट नहीं करना पड़ता और उसमें आपको पासवर्ड डाल के और सबमिट नहीं करना पड़ता, कोई भी आपको फिजिकल टोकन इसके साथ अटैच नहीं करना। तो मैंने इस पर ऑलरेडी video बनाई हुई है, आप वो video देखिए कि E-sign से आप कैसे KYC कर सकते हैं, E-sign को आप कैसे रजिस्टर कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसी ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। E-sign के बारे में जानने के लिए सबसे पहले हम चलते हैं एम्प्लॉयर पोर्टल पर और यहाँ पे जाने के बाद आपको अपनी company का यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के साइन इन करना है। जैसे ही आप साइन इन कर लेते हैं, आपको यहाँ पे एक टॉपअप दिखाई देगा जो कि आपका ABRY से रिलेटेड है कि ABRY का लास्ट डेट कल है, तो इसको आप क्लोज कर देंगे। इसके बाद आप जो KYC approve करते हैं उसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, click here to view pendency statistics. आपकी company में जितने भी पेंडेंसी है, जो KYC है या फिर ऑनलाइन ट्रांसफ़र है, जो भी पेंडेंसी है जिसको आप अप्रूव करते हैं DSC के थ्रू और E-sign के थ्रू, वो आपको यहाँ पे दिखाई देती हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए पेंडेंसी काउंट पे आप क्लिक करके, मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक Transfer request है और इसको आप अप्रूव करते हैं, तो जैसे ही आप देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, approve DSC, approve E-sign. तो यहाँ पे हम E-sign के थ्रू करते हैं। तो जैसे ही आप अप्रूव E-sign पे क्लिक करेंगे तो एक यहाँ पे आपको E-sign select करने का ऑप्शन दिखाई देगा। जितने भी आपकी company में E-sign यहाँ पे रजिस्टर्ड हैं, जितने भी बंदों के, उनमें से आप जिसका भी E-sign select करेंगे उसको आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इसको सिलेक्ट करने के बाद आप E-sign पे क्लिक करेंगे। E-sign पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए डिजिटल साइनिंग ऑफ डिक्लेरेशन नया विंडो ओपन होगा यहाँ पे, और यहाँ पे आपको इसको सिलेक्ट करना है। By clicking the check box I hereby give my consent for using e KYC services data from Aadhaar for the purpose of signing selected document and generating digital signature, यानी कि इससे आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो साइन होंगे और डिजिटली साइंड होंगे। तो इस पर आप जैसे ही सिलेक्ट सेलेक्ट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए, पहले जब आप यहाँ पे क्लिक करते थे जो E-sign का जो विंडो यहाँ पे ओपन होता था वहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देते थे, आधार नंबर और वर्चुअल आईडी। सबसे पहले यहाँ पे वर्चुअल आईडी का ऑप्शन आया था, उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर ऐड किया गया था। अब यहाँ पे आप दिखाई देखेंगे कि यहाँ पे यूआईडी टोकन का भी ऑप्शन यहाँ पे ऐड कर दिया है PF department ने। इसके अलावा ऊपर एक आपको लाइन दिखाई देगी व्यू डॉक्यूमेंट इन्फॉर्मेशन। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक लिंक दिखाई देगा जो कि काम नहीं कर रहा है अभी। इस पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ भी यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा है, यानी कि ये जो लिंक है ये काम नहीं कर रहा है, सिर्फ यहाँ पे एक लिंक आपको दिखाई देगा, आप इसको क्लोज कर देंगे। उसके बाद नीचे जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं आपको Aadhaar number, virtual ID, UID token. अब देखेंगे कि आप इसमें से किसी को भी सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं, ये सारे डिसेबल्ड है। और यहाँ पे नीचे आप आधार नंबर भी नहीं डाल सकते हैं, नीचे आप ओटीपी भी नहीं डाल सकते। पहले क्या था कि यहाँ पे आधार नंबर और वर्चुअल आईडी का ऑप्शन रहता था, आप इनमें से किसी एक को सिलेक्ट करते थे और यहाँ पे वर्चुअल आईडी या आधार नंबर डाल के आप गेट ओटीपी पे क्लिक करके सबमिट कर देते थे, तो आपका जो पेंडेंसी है जो आप अप्रूव करना चाहते हैं ई साइन के थ्रू वो हो जाता था। बट अभी यहाँ पे कुछ चेंजेस करते हुए PF department ने यहाँ पे चेंज किया कि आधार नंबर, वर्चुअल आईडी और यूआईडी टोकन का ऑप्शन तो यहाँ पे आएगा, लेकिन आप उसको सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ भी आप पुट नहीं कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आप यहाँ पे डायरेक्ट गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और जैसे ही आप गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, जिनका भी आपने ई साइन सेलेक्ट किया है उनके आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। तो देखिए मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे नीचे जो चेकबॉक्स है उसको सिलेक्ट करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, देखिए we are processing your request please wait का यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा। और उसके बाद आप देखेंगे उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे पीडीएफ साइंड सक्सेसफुल है, यानी कि आपकी जो पीडीएफ आपने सेलेक्ट की थी जिसको आप अप्रूव करना चाहते थे वो यहाँ पे ई साइन के थ्रू अप्रूव हो गया है। तो फ्रेंड्स जो मेन चेंज है यहाँ पे ई साइन वाले सेक्शन में वो चेंज यही है कि अब आप यहाँ पे आधार नंबर, वर्चुअल आईडी और जो टोकन आईडी है उसको आप सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। नीचे आपको ऑप्शन जो दिया गया है वो डिसेबल्ड है, उसमें आप आधार नंबर, वर्चुअल आईडी भी नहीं डाल सकते हैं। आपको डायरेक्ट गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट ओटीपी पे क्लिक कर देंगे, आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी डाल के आपको सबमिट करना है। तो बिल्कुल सिंपल प्रोसेस बना दिया। आपको जो फाइल सेलेक्ट ई साइन करना है, जिस फाइल को अप्रूव करना है उसको सिलेक्ट करो, ई साइन को सिलेक्ट करो, अपना वहाँ पे आपको ना आधार नंबर डालना, ना वर्चुअल आईडी डालना, ना यूआईडी डालना, और आप सीधा गेट ओटीपी पे क्लिक करो, ओटीपी डालो और सबमिट कर दो। तो ये एक बड़ा चेंज PF department की तरफ से था जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much friends.